प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी भीम ज्ञान चर्चा एसोसिएशन ने एक आयोजन समिति और प्रेरक मंडल बनाया है। तो जो प्रेरक मंडल है, ये प्रेरक मंडल चौंतीस मेंबर्स से मिलकर के बना है। आदरणीय नरेश गौतम जी हमारे इस बार प्रेरक मंडल के अध्यक्ष बनाए गए हैं। मैडम संघमित्रा जी इसकी वरिष्ठ उपाध्यक्ष हैं और महासचिव के पद पर एस पी आनंद जी को नियुक्त किया गया है। उपाध्यक्ष में हमने तीन एडिशनल उपाध्यक्ष भी लिए हैं, जिसमें नथोली सिंह जी, जिसमें हेमंत कुमार खोदना जी और श्रद्धेय ज्वाला प्रसाद जी, ये तीन हमारे उपाध्यक्ष रहेंगे। कैशियर के पद पर गत वर्ष की भांति इस वर्ष भी चंद्रशेखर सम्यक जी को नियुक्त किया गया है। ये हमारे चौंतीस मेंबर्स में से एक्टिव मेंबर हैं जिनको जिम्मेदारियां दी गई हैं। प्रेरक मंडल ने एक इस बार नए तरीके से प्रयोग किया है। प्रतिवर्ष जो बड़े बड़े आयोजन होते थे उसमें प्रेरक मंडल सीधी अपनी जिम्मेदारी संभालता था। इस बार अपने जो राइट्स हैं वो डेलीगेट किए गए हैं। प्रेरक मंडल ने विभिन्न जनपदों में आयोजन समितियां बनाई हैं, तो वो आयोजन समितियां लोकल लेवल पर आयोजनों को प्रबंधित करेंगी, उनको संभालेंगी। तो मुख्य तौर पे ये आयोजन दस बड़ी लोकेशन पर आयोजित किया जा रहा है। गौतम बुद्ध नगर जनपद में तीन बड़ी लोकेशन है। एक सेक्टर पंद्रह का बहुत बड़ा पार्क है जिसको ऋषिपाल क्रीड़ा स्थल बोलते हैं। दूसरा ग्रेटर नोएडा में ग्रेटर नोएडा वेस्ट की एक साइट है, वहाँ पर तिलपता चौक के पास में एक बड़ा फार्म हाउस है, डॉक्टर राजवीर फार्म हाउस, वहाँ पर ये बड़ा आयोजन होगा। और ग्रेटर नोएडा में ही जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास में ही डॉक्टर अंबेडकर भवन है, अंबेडकर पार्क है, वहाँ पर ये आयोजित होगा। तो गौतम बुद्ध नगर में तीन बड़ी साइट्स पर बौद्ध महोत्सव का भव्य आयोजन किया जाएगा। बराबर में जो गाजियाबाद डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ विजयनगर में माता भीमाबाई पार्क है, उसमें एक बड़ा आयोजन प्रस्तावित है। गाजियाबाद में अभी दो लोकेशन और हैं जिन पर बात चल रही है, वहाँ की कमेटियाँ अभी बनी नहीं हैं, इसलिए आधिकारिक तौर पर अभी कहना उनके लिए उचित नहीं होगा।
उम्मीद यह है कि गाजियाबाद में भी तीन बड़े आयोजन ही होंगे जैसे कि गौतम बुद्ध नगर में हो रहे हैं। बराबर का डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर है, वहाँ सुनहरा बुद्ध विहार पर लास्ट ईयर भी बहुत शानदार आयोजन हुआ था। इस बार वहाँ बहुत मजबूत आयोजन समिति बनी है और वो पूरे जनपद में गांव-गांव घर-घर जाकर के प्रसार प्रचार करने के साथ साथ सुनहरा बुद्ध विहार पर एक विशाल आयोजन वहाँ होगा। इसके अलावा बराबर का डिस्ट्रिक्ट मथुरा है, मथुरा में टेकमैन सिटी का डॉक्टर अम्बेडकर पार्क है वहाँ, और उसके अलावा महावन महावन बुद्ध विहार है, महावन बुद्ध विहार और टेकमैन सिटी डॉक्टर अम्बेडकर पार्क, इन दोनों जगह पर विशाल आयोजन के लिए समितियां बन गई हैं, कमेटियां बन गई हैं। आयोजन समिति वो प्रबंध संभालेंगी और पूरे मथुरा जनपद में इसका प्रसार प्रचार किया जाएगा। आगरा डिस्ट्रिक्ट में हमें अभी एक लोकेशन फाइनल हुई है, आहारन में बुद्ध बुद्ध विहार है, आहारन बुद्ध विहार है मथुरा का, आगरा का, वहाँ पर ये आयोजित होगी। इसके अलावा हमारा एक पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एक मजबूत डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट इटावा। इटावा में गपचिया एक स्थान है, गपचिया में एक बहुत बड़ा आयोजन सुनिश्चित हुआ है और दो दो स्थान हैं गपचिया के अलावा भी। और इटावा के लोगों ने ये निर्णय लिया है कि वो चौबीस और पच्चीस दिसंबर दोनों दिन भव्य आयोजन आयोजित करेंगे। सांस्कृतिक कार्यक्रम भी वहाँ पर्याप्त मात्रा में आयोजित किए जाएंगे। पूरे इटावा जनपद में प्रसार प्रचार की योजना को अमली जामा पहनाया जाएगा। वहाँ की जो लोकल कमेटियाँ वो बनाई जा चुकी हैं। सहारनपुर में दो स्थानों पर, एक तो बामियान बुद्ध विहार है सहारनपुर का, जो सहारनपुर के दिल में बसता है, साथ ही साथ वहाँ एक दूसरा गांव है, वहाँ एक रविदास टेम्पल है। उस रविदास टेम्पल में भी दो स्थानों पर, मुझे एग्जैक्ट नाम अभी मेरे पास है नहीं, तो दो स्थानों पर सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट में भी है। ये कुछ प्राइम लोकेशन मैंने आपको बताई है। बाकी पश्चिमी उत्तर प्रदेश का कोई डिस्ट्रिक्ट ऐसा नहीं है जहां एक या दो बौद्ध महोत्सव के बड़े आयोजन ना हो रहे हों। इनमें इन आयोजनों की ये खूबसूरती और खासियत होगी कि इसमें बेहद अनुशासन के साथ में हम लोग बुद्ध धर्म का और उसकी संस्कृति का यहाँ पर लोगों को उनके सामने लाने का कार्य करेंगे। इसमें जो वक्तागण हैं, जिन्होंने बुद्धिज्म पे अपनी अच्छी स्टडी की है, जिनको बुद्ध धर्म उसके मौलिक जो आचार विचार और तत्व हैं उसका दर्शन है, उसको समाज के बीच में रखने का कार्य किया जाएगा। साथ ही साथ जो बुद्ध धर्म और इसकी संस्कृति से जुड़े अनूठे सांस्कृतिक जो महत्व के एलिमेंट हैं, जिनमें कला है, कल्चर है, संगीत है, उससे भी ये कार्यक्रम लवरेज रहेंगे।
स्पेशली बच्चों के लिए कुछ कार्यक्रम डिजाइन किए गए हैं और महिलाओं के लिए भी स्पेशल कार्यक्रम डिजाइन किए गए हैं। तो भरपूर मात्रा में ज्ञान के साथ साथ इसमें मनोरंजन भी समाहित किया गया है और इसमें जो तैयारियां हैं आज से ही इनको अमली जामा पहनाए जाने पर हमारा जोर रहेगा। प्रचार की जो यूनिट्स हैं वो तैयार हो गई हैं। प्रत्येक ज़िले में वहाँ की स्थानीय यूनिट्स प्रचार का जिम्मा संभालेंगी। साथ ही साथ प्रेरक मंडल के जो हमारे लोग हैं, चौंतीस मेंबर्स हैं, उनको उनमें से किसी न किसी मेंबर को किसी न किसी आयोजन की मुख्य भूमिका में रहने की जिम्मेदारी दी गई है, यानी कि वो प्रभारी के तौर पर कार्यक्रमों को लीड करेंगे। सभी कार्यक्रम यूनिफॉर्म होंगे, उनका सबका जो जिम्मा है वो एक तरीके से ही है, सबकी डिजाइनिंग, सबका यानी कि यूनिफॉर्म होंगे, वो एक जगह से ही सारे गवर्न होंगे। हम लोग अनुशासन में रह करके ये सभी धार्मिक कार्य पूरे करेंगे। हम किसी भी धर्म, परंपरा, आस्था, विश्वास के विरुद्ध जाकर कोई कार्य करने वाले नहीं हैं। हम सकारात्मक रूप से भगवान बुद्ध और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा दिखाए गए समता, मैत्री के मूल्यों को आगे बढ़ाने पर कार्य करेंगे और अगले जो पंद्रह दिन हैं वो बेहद लाजवाब होने वाले हैं। हम आप सबसे निवेदन करेंगे कि आप सब भी इन कार्यक्रमों में आकर के आ, आप भी वहाँ इनको देखें ये कैसे आयोजित हो रहे हैं और समाज को भी ये बताने का काम करें कि बुद्ध की धरा पर बुद्ध के अजर और अमर संदेश फिर से फैलाए जा रहे हैं। धन्यवाद। के पी सिंह जी जो वरिष्ठ मेंबर हैं और इस प्रेरक मंडल में आप आ, हमारे संरक्षक की भूमिका में हैं, तो आप प्रकाश डालेंगे।
जी।
उपस्थित सभी धम्म बंधुओं को और इस प्रोग्राम के दर्शकों को मेरा नमो बुद्धाय जय भीम। प्रोग्राम <clears throat> जो हमारा होता था यहाँ पे एक बहुत ही लार्ज स्केल में एक प्रोग्राम होता था और हर साल जो भी हम ग्राउंड करते थे प्रोग्राम करने के लिए, उसी साल वो ग्राउंड छोटा पड़ जाता था। उसके लिए हमको हर साल ग्राउंड की जगह भी लगभग बदलनी पड़ती थी कि और ज़्यादा से ज़्यादा हम बड़ा ग्राउंड लें। लेकिन जब एक्चुअल पब्लिक वहाँ आती थी, इतना जो उत्साह होता था तो वो प्रोग्राम भी हमारे लिए, वो ग्राउंड भी छोटा पड़ जाता था, वो भी हम उसमें नहीं मैनेज कर पाते थे, इतनी ज़्यादा पब्लिक वहाँ पे उपस्थित होती थी। तो इसको जो भी हमारे गाँवों से और शहरों से जो भी चल कर के लोग आते थे, प्रोग्राम में सहयोग करते थे, उन्होंने भी ये महसूस किया कि भाई ये प्रोग्राम जो है यहाँ ना हो करके हमें भी अपने यहाँ करने का मौका दिया जाए, जिससे कि हमारे आसपास की जो पब्लिक यहाँ नहीं आ पाती है उस पब्लिक को भी इस प्रोग्राम के बारे में जानकारी मिले और हमको बाबा साहेब और तथागत बुद्ध के जो दिखाए हुए रास्ते के बारे में आप जानकारी पब्लिक तक पहुंचाते हैं तो वो पब्लिक हम वहाँ भी जन जन तक वो जानकारी पहुंचा सके।
तो आपके माध्यम से बौद्ध महोत्सव जो है वो कितनी जगह मनाया जाएगा?
तो इस बार जो हमारा प्रोग्राम है लगभग पच्चीस जगह है हमारी जहाँ पे ये बौद्ध महोत्सव का प्रोग्राम किया जाएगा।
जी।
तो उसमें से कुछ फाइनल हो चुकी है, कुछ एक दो दिन में अपनी कंसेंट दे देंगे।
जी।
तो मोटे तौर पे पच्चीस जगह है जहाँ की ये बौद्ध महोत्सव इस बार मनाया जाएगा।
तो क्या वो अलग अलग दिन मनाया जाएगा या एक ही दिन और एक ही टाइम पे मनाया जाएगा?
नहीं, हमारा चौबीस और पच्चीस दो दिन फिक्स हमने किए हैं अभी फ़िलहाल में।
जी।
तो कुछ ऑर्गेनाइजेशन ऐसे हैं कि जिनके यहाँ पे बहुत ज़्यादा उत्साह है और बहुत ज़्यादा लोगों के एंथुसियाज्म के साथ में काम कर रहे हैं, तो वो चाहते हैं कि हम एक दिन के बजाय दो दिन अपना प्रोग्राम सेलिब्रेट करें, तो वो लोग दो दिन कर रहे हैं और बाकी जगह पे पच्चीस को तो सब जगह पे है ही है बौद्ध महोत्सव जो मनाया
जी।
क्या कारण है कि आपने अपने पोस्टर के अंदर नाम, जगह, चीजें जो आपने बताई हैं वो मेंशन नहीं करा?
जाएगा। जो हम जगह और चीज़ें क्या है कि फ़िलहाल जो भी हमारी कोशिश रही थी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जगह और प्लेस कर सकें, लेकिन जो स्थिति चल रही है अभी, ये एडमिनिस्ट्रेशन से जो परमिशन लेने की जो प्रॉब्लम आ रही है, तो हम कई जगह पे अपनी परमिशन डाल चुके हैं, लेकिन वहाँ पे परमिशन हमको नहीं मिल पाई है। तो इसलिए कि हमको जहाँ की भी परमिशन फाइनल हो जाएगी उस परमिशन के साथ में हम लोगों को कन्वे कर देंगे। तो ऐसा ना हो कि हम अभी परमिशन नहीं मिली और हम उसको डाल दें और लास्ट मोमेंट में परमिशन एडमिनिस्ट्रेशन से हमको ना मिल पाए, तो पब्लिक को ज़्यादा परेशानी ना होना पड़े। तो ये सब हमारा एक दो दिन में सब फाइनल हो जाएगा अभी जो भी है।
आपने अपने हैंडबिल में लिखा है पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस के दिन बाबा साहब डॉक्टर भीमराव द्वारा अनैतिक कानून की अग्नि दी गई थी। ये अनैतिक कानून क्या था?
ये देखिए, मेरा जो थोड़ा संपर्क है वो बड़ौदा में संकल्प भूमि एक जगह है।
जी।
जब सयाजी राव गायकवाड़ जी ने बाबा साहब को कोलंबिया यूनिवर्सिटी पढ़ने के लिए भेजा था सन दो हज़ार तेरह में, तो वहाँ उनके लिए तीन साल का बॉन्ड भराया गया था कि आप तीन साल पढ़ाई करने के बाद में मेरे यहाँ पे आकर के सर्विस करेंगे दस साल के लिए।
जी।
तो वो बॉन्ड उनका एज पर एग्रीमेंट उन्नीस सौ सोलह में ख़त्म हो रहा था, लेकिन एक साल उसको एक्सटेंड किया गया और उन्नीस सौ सत्रह में बाबा साहब वहाँ लौट करके आए। जब बाबा साहब लौट करके कोलंबिया से इंडिया आए तो आते के साथ ही वो बड़ौदा सयाजी राव के यहाँ पहुँचे कि मैं अपने एग्रीमेंट के अनुसार आपके यहाँ पे जॉब करने के लिए आ गया हूँ, आप मुझको जॉब दे दीजिए। तो उन्होंने उनको उस टाइम में मिलिट्री सेक्रेटरी का जॉब दिया। लेकिन विडंबना ये थी कि इतना सब कुछ होते हुए भी ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ सत्रह को बाबा साहब ने वहाँ ज्वाइन किया और इतनी बड़ी पोस्ट और इतनी बड़ी क्वालिफाइड आदमी होते हुए भी उनको रहने की कोई व्यवस्था वहाँ पर नहीं हो पाई थी। तो बड़ौदा में ही एक फतेहगंज जगह है, फतेहगंज में बाबा साहेब एक पारसी धर्मशाला थी, उस धर्मशाला के अंदर एदल जी सोराब जी के नाम से बाबा साहब ने अपनी एंट्री कराई और उस धर्मशाला में वो रहे। लेकिन वो भी ज़्यादा दिन उनका नहीं चल पाया। लोगों ने उनको, धर्मशाला वालों को बोला कि आप इनसे खाली कराइए और हम इनको नहीं रहने देंगे। जब बाबा साहब बाईस तारीख की शाम को वहाँ पहुँचे तो उन्होंने बोला धर्मशाला वालों ने कि आप ये खाली कर दीजिए, अब भाई यहाँ पे अब नहीं रह पाओगे, मेरे ऊपर बहुत दबाव है इस तरह का। तो बाबा साहब ने बोला कि ठीक है, आप मुझको रात भर रुकना तो सुबह मैं यहाँ से चला जाऊँगा। तो बाबा साहब सुबह अपना सामान लेकर के वहाँ से निकल लिए। जब बाबा साहब जा रहे थे तो रास्ते में सयाजी बाग वहाँ एक जगह है, फतेहगंज से जाते तो सयाजी बाग है और सयाजी बाग के सामने सयाजी यूनिवर्सिटी है।
उसमें से निकल कर सीधे सा रास्ते पगडंडी जाती थी। उस पगडंडी से होते हुए जब बाबा साहब जा रहे थे, स्टेशन पहुँचे, तो वहाँ उस दिन ट्रेन पाँच घंटे लेट थी। अब जैसा कि बाबा साहब ने लिखा है अपने लिटरेचर में वहाँ बॉम्बे जाने के बाद में, तो बाबा साहब ने ये लिखा कि मैं जब वहाँ लौट करके आया और सयाजी बाग में बैठ गया, एक बरगद का पेड़ वहाँ बहुत बड़ा जो आज भी है वहाँ पे, तो मेरी आंखों में आंसू आने लगे कि देखिए जो हमारे साथ जो छुआछात और ये भेदभाव होता है, तो मैं तो ये समझता था कि भाई कि हम लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, हम लोग गंदे रहते हैं, हम लोग सभ्य नहीं हैं, लेकिन मेरे साथ तो ऐसा भी कुछ नहीं है। मैं तो कोलंबिया यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ हूँ, सूटेड बूटेड भी हूँ, अच्छी पर्सनैलिटी है, लेकिन मेरे साथ भी ऐसा हो रहा है। तो उन्होंने जब ये स्टडी करी ग्रंथों की, तो उन्होंने ये सब पाया कि जो इसकी असली समस्या है, असली जड़ है, वो कहीं इन शास्त्रों में या इन किताबों में वो छिपी हुई है, जिसके वजह से हमारे साथ ये सब भेदभाव हो रहे हैं। और उसी की पूरी तरह से उन्होंने स्टडी करने के बाद में पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को महाड़ में वहाँ मनुस्मृति को उन्होंने जलाया था और उसी के उसमें कि बौद्ध महोत्सव की एक परंपरा शुरू हुई कि जो एक महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है।
नरेश गौतम जी, आप अध्यक्ष हैं, इस कार्यक्रम को पूरी पच्चीस प्रोग्रामों को कैसे मैनेज करेंगे सर?
जी जी। पच्चीस प्रोग्रामों के लिए सभी जिलों में प्रभारी नियुक्त किए हुए हैं, जो अपने अपने हिसाब से अपने अपने जिलों का पूरा मार्गदर्शन करेंगे।
जी,
और पूरी टीम में ऐसे ऐसे महारथी हैं कि जो एक व्यक्ति भी हमारी टीम में ऐसा काम कर सकता है कि जो पच्चीस का पच्चीस जिले देख सकते हैं, लेकिन हमने उस हिसाब से पूरी टीम बनाई है कि वो पूरे का पूरे जिलों को आसानी से देख सकें।
क्या आपने कुछ टीमें ऐसी गठित की है कि कुछ टीमें यहाँ रहेंगी, कुछ लोग यहाँ रहेंगे, कुछ लोग यहाँ जाएंगे, क्योंकि आपकी टीम में पैंतीस लोग हैं?
ये भीम ज्ञान चर्चा एसोसिएशन है, इसके माध्यम से जो ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं पच्चीस दिसंबर बौद्ध महोत्सव के रूप में, तो ये अलग अलग ज़िलों में अलग अलग प्रोग्राम हैं और अलग अलग ज़िले के प्रभारी हैं। जो प्रभारी हैं उनके सुपरविजन में ये प्रोग्राम कराए जा रहे हैं और जो टीमें हैं वो जॉइंटली सभी को मॉनिटर कर रही हैं। ये चौंतीस मेंबर्स जो हैं प्रोजेक्ट मंडल के, ये सभी के कोऑर्डिनेशन में है। हर ज़िले में जो टीमें हैं उनके कोऑर्डिनेशन में सब हैं, कब कहाँ और क्या प्रोग्राम हो रहा है, कौन सी जगह फाइनल हो रही है, कौन से वक्ता और कौन से सिंगर, कौन से सांस्कृतिक कार्यक्रम के लिए जो कलाकार हैं उनको अलर्ट किया जा रहा है। और जो नियरेस्ट हैं, जैसे जहाँ जिस ज़िले में जो लोग कलाकार हमारे नज़दीक हैं, उन कलाकारों को उसी ज़िले में डिप्यूट किया जा रहा है कि आप वहाँ अपनी परफॉर्मेंस देंगे। जिस तरीके से बड़े मंच का जो प्रोग्राम होता था, उस मंच पे जो लोग आते थे, जो दूर दराज से लोग आते थे, उनके बीच में वो सब कल्चर स्थापित करने के लिए, उन जगहों तक पहुंचने के लिए ये सांस्कृतिक जो हमारी जो सांस्कृतिक हमारी पहचान है उसे नज़दीक से नज़दीक ले जाने के लिए वो प्रोग्राम वहाँ स्थापित किए जा रहे हैं, जिससे ये हमारे जो बौद्धिस्ट एक्टिविटी है, जो हमारी सांस्कृतिक विरासत है, वो हमारे रूट लेवल तक स्थापित हो सके। इसलिए हमारी ये आयोजन समिति है वो सभी के साथ कोऑर्डिनेशन बढ़ा के सारे जिलों में एक दूसरे से संपर्क स्थापित करके इस प्रोग्राम को लीड कर रही है।
विनोद जी, आपसे भी जानना चाहूंगा कि इन इन पच्चीस जगह जो आप कार्यक्रम कर रहे हैं उसमें फाइनेंस की भी जरूरत पड़ेगी, उसमें क्या आपकी भीम ज्ञान चर्चा ही फाइनेंस करेगा या अपनी अपनी टीम अलग अलग पैसा खर्च करेगी?
जी जी बता दूं, जो पच्चीस जगह पे कार्यक्रम हो रहे हैं, यहाँ अलग अलग जगह पे आयोजन समिति बनाई गई है। ये आयोजन समिति लोकल लेवल पे अपना फाइनेंस का अरेंजमेंट कर रही है और जो आ, हमारी जो प्रेरक मंडल है, जो आयोजन समिति मुख्य रूप से जो सारे कार्यक्रमों को देख रही है, वो इन्हें प्रचार प्रसार के लिए चीज़ें उपलब्ध कराएगी, जैसे पोस्टर है, पंपलेट है, बाकी इनके अपने खुद के भी पंपलेट और पोस्टर होंगे।
जी
अभी आदरणीय सुरेंद्र जी ने एक क्वेश्चन किया था कि क्या स्थान क्यों नहीं डाला गया है, क्या इस बार स्थान डिसाइडेड नहीं है? तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है कि स्थान डिसाइडेड है और जहाँ जहाँ भी एक कार्यक्रम हो रहा है उनके अपने पर्चे हैं, अपने पंपलेट है और जगह के हिसाब से उन्होंने छपवाए, वही प्रचार प्रसार लोकल लेवल पे होगा। तो हमारी पूरी कमेटी वॉच करेगी कि कहाँ कहाँ किस तरीके से कार्यक्रम हो रहे हैं और पैटर्न लगभग सबका एक ही है, एक ही पैटर्न पर कार्यक्रम हो रहे हैं और सबको जिम्मेदारी दी गई है कि आप जेवर देखेंगे, आप ग्रेटर नोएडा वेस्ट देखेंगे, आप मथुरा देखेंगे, तो जो जिस जिले को देख रहा है, जो जिस आयोजन को देख रहा है, वो मुख्य रूप से वहीं इन्वॉल्व रहेगा। तो ये हमारी तैयारियां हैं पच्चीस दिसंबर को लेके।
जी जी वकील साहब, आपसे दोबारा एक आखिरी क्वेश्चन करना चाह रहे हैं कि जो लोग इन कार्यक्रमों में नहीं पहुंच पा रहे हैं वो लोग बौद्ध महोत्सव कैसे मनाएं?
उसके लिए हमने एक अपील जारी की है। उस अपील में पच्चीस पॉइंट्स हैं। वो अपील भी प्रचार के माध्यम से सोशल मीडिया में भी उसका उच्चारण किया जाएगा और साथ ही साथ उसकी जो हार्ड कॉपियां हैं वो लोगों तक पहुंचाई जाएंगी। बल्क में हमने उनको छपवाया है। उसमें लोगों को ये बताया गया बताया जा रहा है उस अपील के माध्यम से कि भाई आपको एक हफ्ते पहले से आपको अपने घरों, सामाजिक संस्थानों, जिसमें डॉक्टर अंबेडकर पार्क है, बुद्ध विहार हैं, रविदास टेम्पल हैं, वाल्मीकि मंदिर हैं और दूसरी अपनी ऐसी पहचान वाली जगह, सामाजिक सरोकार की जगह, चौपाल आदि को साफ सफाई के साथ में उनको दुरुस्त करेंगे। उनकी रंगाई पुताई आदि का काम भी समय रहते पूरा करेंगे। साथ ही साथ एक वीक पहले से इन सभी सामूहिक महत्व की जगह पर, धार्मिक सांस्कृतिक महत्व की जगहों पर जो बिजली का जो विशेष प्रकाश है, जिसको हम लड़ियाँ बोलते हैं, लड़ियाँ, झालर और पंचशील के झंडे आदि लगा करके उनको तैयार करेंगे। और बौद्ध महोत्सव के दिन यानी कि पच्चीस दिसंबर के दिन इन सभी जगहों पर आवागमन तेज हो जाएगा। फूलों आदि से जो वहाँ की नियर आबादी है, महिलाएं हैं, बच्चे हैं, उनमें वो बुद्ध वंदना, पूजा वंदना आदि करने के लिए भी वो सुबह शाम वहाँ उपस्थित रहेंगे और दूसरे छोटे छोटे जो चीज़ें हैं वो उनको वहाँ कंडक्ट करेंगे। इसके साथ साथ हमने अपील में ये भी जारी किया है कि वो भंते आदि लोगों का भी रिस्पेक्ट करें, जो महिलाएं बच्चे हैं उनके लिए भी जितने यथासंभव हो सके बच्चों को, जैसे कि हम और उत्सवों पे भी करते हैं, बच्चों को अच्छी फैंसी ड्रेसेस भी वो पहनाएं। साथ ही साथ एक और अपील की गई है, वो ये है कि बुद्ध धर्म में दान का बड़ा महत्व है, तो जितना हो सके वो दान पारमिता का भी पालन करें, भंते आदि लोगों को भी दान दें और गरीब लोगों को भी, सर्दी का समय है, छोटी छोटी चीज़ें, वस्त्र, कंबल आदि भी भेंट करें और भोजन अवश्य आवश्यक रूप से भोजन दान करें। ऐसे हमारे निर्देश हैं। और ख़ासकर पच्चीस दिसंबर के दिन अपने घरों पर कच्ची मिट्टी के दिए, कैंडल्स आदि जला करके इसको और खूबसूरत तरीके से वो अपने घरों पर इसको मनाएं। पकवान, पकौड़े आदि बना करके, मिठाइयाँ आदि बना करके अपने पड़ोसियों को भी वितरित करें, गेस्टों को भी वितरित करें और बधाई संदेश, बौद्ध महोत्सव के जो बधाई संदेश हैं वो सोशल मीडिया में भी उनको अपडेट करें। एक दूसरे के घर जाएं और उनको अपना, जैसे भी हमारी कल्चर में है कि भाई हम कुछ मिठाई दूसरे के ले जाते हैं, अपने गेस्टों के यहाँ जाते हैं, अपने मित्रों के यहाँ जाते हैं, तो वो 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 स्वीट ट्रांजैक्शंस के लिए भी हमने उस अपील में बोला है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।